तो क्या चालीस हज़ार रुपये में एक perfect gaming and editing PC बन सकता है भाई? तो क्या चालीस हज़ार रुपये के अंदर हम लोग एक टेन एटी पी में एच डी गेमिंग करने लायक एक पीसी बना सकते हैं भाई? तो hey guys and what's up, this is Ankan here and you are watching the EngineMAN. And आज हम बात करने जा रहे हैं एक गेमिंग एंड एडिटिंग पीसी जिसको हम अराउंड 40,000 के बजट के अंदर बनाने जा रहे हैं। एंड गाइस, इस पीसी का काफ़ी डिमांड था मेरे चैनल पे, मैंने काफ़ी क्वेश्चंस पढ़े हैं जिस जगह पे बार बार मेरे से पूछा गया कि भाई चालीस हज़ार रुपये के अंदर क्या एक पीसी बन सकता है, क्या आप मेरे को चालीस हज़ार रुपये में एक ऐसा बेहतरीन पीसी दे सकते हो जो कि ठीक ठाक एडिटिंग और ठीक ठाक गेमिंग कराने में मेरे को कैपेबल रहे। तो गाइस आज हम उस सारे जवाबों का उत्तर देने वाले इसी वीडियो में, तो मेक श्योर आप एंड तक वीडियो को देखते रहे। एंड अगर आप इस वीडियो में मेरे साथ पहले बार मिल रहे हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर दे अभी मेरे चैनल को। एंड भाई यार अगर अच्छा लगे ना भाई तो एक बार लाइक कर देना यार, क्योंकि भाई बड़ा ही मेहनत लगता है यार ऐसे चीज़ों को ढूंढने में, तो भाई लाइक तो एक बनती है ना भाई। तो चलो गाइस बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं guys. So here we are on our opening page, और जिस पेज पे मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। बट एक चीज़ मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ इस वीडियो को शुरू होने से पहले कि भाई अगर आपको अभी पीसी नहीं लेना ना, मतलब एकदम हड़बड़ी नहीं है ना, तो रुक जाओ भाई। राइजन का 5000 सीरीज अभी अभी मार्केट में आया है, आरटीएक्स का अभी अभी जो 3000 सीरीज है ना वो आया है, आरएक्स का 6000 सीरीज अभी आना बाकी है भाई। तो रुको रुको रुको, होल्ड ऑन होल्ड ऑन। अगर अभी आप कुछ देर रुक सकते हो ना भाई तो रुक जाओ, क्योंकि इसके बाद है ना ये जो करंट जनरेशन का जो प्राइसेस है ना वो भी थोड़ा कम होने वाला है। तो भाई थोड़ा बहुत तो प्राइस डिफरेंस आएगा। और कोविड और पैंडेमिक का भी जो सिचुएशन चल रहा है ना भाई, इस रीजन से भी कभी कभार होता है कि प्राइसेस थोड़ा हाई हो जाता है। बट देखते हैं, मेरे को जितना लगता है कि अगर आप जैन तक इंतज़ार करोगे तो प्राइसेस कम होने वाला है, तो भाई यही पीसीज आपको बेटर कॉन्फ़िगरेशन में मिलेगा यही प्राइस के अंडर। बट फिर भी अगर किसी का मजबूरी है, किसी को अभी चाहिए तो भाई ज़रूर जाए ऐसे पीसीज के साथ, बट uh, मैं नहीं रिकमेंड करता। Still we have to do bit of discussion and analysis on this PCs guys. तो पहला जो हम वेबसाइट को रेफर करने वाले या आपको जिस वेबसाइट से जाके खरीदना चाहिए वो है GameSouk.in. GameSouk.in एक ट्रस्टेड वेबसाइट है and I have also built my PC from this website only, so you guys can just carry on to that website and just buy it from there or make a custom build on there. There uh, is a phone number of the guy who is controlling this website, वो गिवन है उसी वेबसाइट के ऊपर, तो जाइए भाई चेकआउट कीजिए।
एंड uh, पहला पीसी हम देखने वाले हैं बजट किंग पीसी, जो कि बत्तीस हज़ार से अड़तीस हज़ार के अंदर अंदर आपको देखने को मिलता है। और इसके अंदर आपको Ryzen five thirty four hundred G with motherboard Gigabyte A three twenty M, S S D में Crucial B X five hundred two forty G B का मिल जाता है, पी एस यू का Antec V P four fifty watt का मिलता है, एंटेक एंड केस जो है वो है Antec N X two ten mid tower gaming with G P U Radeon R X Vega eleven graphics. But यहाँ पे मैं बता दूं कि ये जो जी पी यू है ना भाई, वो डेडिकेटेड जी पी यू नहीं है, ये इंटीग्रेटेड जी पी यू है भाई। याद रखें ये सी पी यू के अंदर आता है और ये C P U normal C P U नहीं है, ये एक ए पी यू है, यानी कि ये सी पी यू और जी पी यू दोनों का काम कर सकता है आपका। बट अब समझ जाओ यार, एक इंटीग्रेटेड जी पी यू कितना परफॉर्मेंस आपको दे सकता है, वो वो वाली बात आ जाती है। और यहाँ पे जो सी पी यू यूज़ किया गया है या ए पी यू जो यूज़ किया गया है वो है एक four core eight thread processor. Four core eight thread processor मैं मानता हूँ पर्सनली, अगर आपको सिर्फ और सिर्फ एडिटिंग से मतलब है तो वो आपको काफ़ी अच्छी खासी लेवल का एडिटिंग करा सकता है। बट यहाँ पे एक बट है कि आपको जो रेंडरिंग टाइम है ना वो काफ़ी ज़्यादा फेस होने वाला है, यानी कि आप मान के चलो अराउंड अराउंड फिफ्टी परसेंट टाइम आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। अगर आप एक ए पी यू के साथ जा रहे हो और एक डेडिकेटेड जी पी यू नहीं है उसके अंदर, मतलब इंटीग्रेटेड जी पी यू है उसके अंदर, तो आपको एक फिफ्टी परसेंट टाइम इंक्रीज आपको देखने को मिल सकता है आपको रेंडरिंग टाइम के अंदर। एंड अगर आप गेमिंग कर रहे हो, यानी कि एच डी यानी कि full H D ten eighty P high settings के अंदर आप गेमिंग कर रहे हो, तो आपको खींच खींच तान के सिक्सटी एफ पी एस का फ्रेम रेट ये दे सकता है। और जी टी फाइव जैसे games में आपको सेवेंटी सिक्स या एट्टी एफ पी एस तक आपको आराम से दे देगा। एंड अगर आप असासिन्स क्रीड ओडिसी टाइप का गेम खेल रहे हो तो फोर्टी से फोर्टी फाइव एफ पी एस तक आपको दे सकता है। और अगर वही आप सेटिंग्स को थोड़ा सा लो करते हो, यानी कि लो या मीडियम में रख, रखते हो, तो आपको आराम से मैं मानता हूँ कि जी टी ए फाइव जैसे गेम में आपको ये एक सौ से एक सौ दस एफ पी एस तक चला सकता है। विथ असासिन्स क्रीड ओडिसी जैसे गेम को ये आराम से साठ एफ पी एस तक ले जा सकता है आपको R X Vega eleven graphic card. और अगर आप इसके साथ एक मतलब अच्छा खासा सोलह जी बी का रैम और वन टी बी का W D S S D use करते हो, तो एक अच्छा pc build, एक value for money PC build आपको मिल सकता है, जिस पे आप अच्छा खासा लेवल ऑफ गेमिंग भी कर सकते हो। जैसे कि सी एस गो या फोर्टनाइट या वैलोरेंट अगर आप खेल रहे हो तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस इसमें मिल जाएगा भाई। वही अगर आपका बजट थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, यानी कि अराउंड फोर्टी फाइव थाउजेंड या फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक अगर आप एक पीसी में खर्च करने के लिए राजी हो, तो ये जो पीसी है ना भाई, ये आपको बेहतरीन वैल्यू प्रोवाइड कराने का कैपेबिलिटी रखता है। सीपीयू में आपको AMD का राइजन थर्टी वन हंड्रेड देखने को मिल जाता है, और जो कि एक four core eight thread processor है, और ये सीपीयू है, ये एपीयू नहीं है कोई भी।
मदरबोर्ड में आपको B four fifty pro M dot two max देखने को मिलता है। एस एस डी में आपको W D green two fifty, two forty G B का मिलता है, M dot two S S D I एक। और पी एस यू में आपको एंटेक V P four fifty watt का मिलता है। और जो केस है ना भाई, ये काफ़ी अच्छा केस है, पार्शियल मेश है इसमें, पार्शियल मेश, मेश है इसमें। और यह है एक एंटी ई स्पोर्ट्स की two hundred T G M S I का G T X sixteen fifty Ventus X S O C four G B D G D D R six variant आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड है, जो कि आपका जो रेंडरिंग टाइम था ना वो काफ़ी कम करने का कैपेबिलिटी रख सकता है। बट टू बी ऑनेस्ट, अगर आप आर टी एक्स कार्ड के साथ नहीं जा रहे हो तो रे ट्रेसिंग वगैरह तो आप भूल जाओ भाई। तो मेरे को भी नहीं लगता इस बजट में आपको कोई आर टी एक्स कार्ड ऑफर करने वाला है, क्योंकि आर टी एक्स कार्ड खुद ही काफ़ी महंगा आता है। तो भाई ये एक बेहतरीन ऑफर है आपके लिए, जो कि सिक्सटीन फिफ्टी का जो ओ सी एडिशन है, जो कि G D D R six use करता है, और उसके साथ अगर सी पी यू में आप राइजन थ्री थर्टी वन हंड्रेड यूज़ करते हो, जो कि आपको अराउंड अराउंड forty five thousand rupees का पड़ता है, वो मैं मानता हूँ आपको एक बेहतरीन वैल्यू प्रोवाइड कराने का कैपेबिलिटी रखता है भाई। इसमें आप आराम से टेन एटी पी हाई सेटिंग्स में sixty plus F P S achieve कर लोगे। एंड वही अगर आप रेंडरिंग कराना चाहते हो तो आप एक ए पी यू के मुकाबले फिफ्टी परसेंट टाइम का रिडक्शन देखने को मिल सकता है आपको। तो ये एक काफ़ी अमेजिंग चीज़ है जो कि आपको मतलब देख लेना चाहिए। एक बारी एक बारी शांति से बैठो, अपना बजट को देखो। अगर आप कहीं से कहीं से खींच तान के मॉनिटर से कटौती वटौती करके अगर आप लगा सकते हो इतना पैसा, तो अगर आप ज़रूर जाइए भाई, ज़रूर जाइए। बट अगर आप अभी थोड़ा इंतज़ार कर सकते हो एंड दो एक दो महीना रुक सकते हो, तो यही बजट आपको चालीस हज़ार में मिल जाएगा आराम से ही। आपको चालीस हज़ार, अड़तीस से चालीस हज़ार के अंदर देखने को मिलेगा भाई। तो भाई मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप एक दो महीना रुको, बट अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस टाइम पे तो ज़रूर से जाए आप इस पीसी के साथ। तो भाई इसी के साथ मैं ये दोनों पीसीस का रिव्यू ख़त्म करूँगा। एंड भाई मैं यही बोलूँगा कि अगर आप अभी रुक सकते हो तो रुको, एंड अगर नहीं तो चले जाओ भाई। यही दो पीसीज हैं। GameSouk.in वेबसाइट का नाम है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा फिर से एज ऑलवेज। तो भाई कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर comment सेक्शन में एक बार से बताना, एंड अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो तो ज़रूर से लाइक ठोकना एंड अपना दोस्तों के साथ शेयर करना अगर आपको इस वीडियो में से कोई भी इंफॉर्मेशन मिला है तो। चैनल पे नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब ठोके, मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, ज़रूर से जाके एक बार चेकआउट करें। और इस चैनल के ऊपर आपको पीसी एंड गेमिंग के रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता है, एंड बीच बीच में हम games का लाइव स्ट्रीम करते हैं एंड games के रिव्यूज लाते रहते हैं। तो अगर आप वही लाइव स्ट्रीम्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो नीचे दी गई डिस्कॉर्ड लिंक को आप जरूर से ज्वाइन करें। वहाँ पे हम लोग आप लोगों के साथ बातचीत करते हैं एंड आप लोगों के साथ ऑफलाइन एंड ऑनलाइन गेमिंग करते रहते हैं भाई। तो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, good night and see you guys.